congress की राष्ट्रीय महासचिव और uttar pradesh की प्रभारी Priyanka Gandhi वाड्रा Lucknow में है। Lucknow में आज चौथा दिन है और वहीं आपको बता दें, इससे पहले तीसरे दिन थी तो पार्टी कार्यालय से लेकर उनके घर तक जगह-जगह स्वागत और अभिनंदन के पोस्टर होर्डिंग लग जाते हैं और पार्टी कार्यालय पर देर रात तक बैठकों का सिलसिला चलता है और कार्यालय पर पार्टी के नेताओं कार्यकर्ता जमवाड़ा रहता है, लेकिन इस बार ऐसा कुछ देखने को नहीं मिल रहा है। आखिर चुनावी साल में नज़ारा इतना बदला क्यों? और इस बार प्रियंका मिशन 2022 की रणनीति पार्टी कार्यालय में नहीं बल्कि गोखले मार्ग पर उस कॉल हाउस में बना रही हैं जहां वो रुकती हैं, यानी उनका Lucknow का घर और देर रात तक बैठकों का सिलसिला भी यहीं चल रहा है। और उनके स्वागत के लिए पहले की तरह भारी भरकम होर्डिंग, बैनर, पोस्टर भी गायब हैं। और तीसरे दिन प्रियंका कुछ देर के लिए पार्टी कार्यालय गई भी तो बैठकों के लिए नहीं बल्कि कुछ लोगों से मिलने, और उसके बाद फिर कोल हाउस आकर बैठकें करने लगी। असल में प्रियंका जब भी Lucknow या यूपी प्रवास पर आती हैं तो बीजेपी के नेता और मंत्री इसे उनका पॉलिटिकल टूरिज्म बताकर तर्ज करते हैं। और इस बार के दौरे में प्रियंका सिर्फ आगामी चुनाव की रणनीति ही नहीं बना रही बल्कि बीजेपी और मंत्रियों के इस तंज का जवाब देने की कोशिश भी कर रही है। और पार्टी के नेता भी मानते हैं कि इस तरह के बदलाव से यह संदेश देने की कोशिश है कि यूपी उनका घर है। और पार्टी नेताओं की माने तो इस बार उनका कार्यक्रम जारी न होने के एक वजह ये भी है कि ऐसा करने से पता चलता है कि वो कब तक यहाँ हैं और ऐसा होने से यही लगता है कि दौरे पर आई हैं। और congress प्रदेश अध्यक्ष अजय कुमार लल्लू ने कहा कि प्रियंका कभी यूपी दौरे पर नहीं आती बल्कि वो कल भी यहाँ थी और आज भी है और कल भी रहेंगे। अजय लल्लू ने कहा कि बीजेपी के नेता यूपी में टूर या दौरे पर आते, लेकिन प्रियंका के लिए यूपी उनका घर है। पॉलिटिकल एनालिस्ट विजय उपाध्याय की माने तो प्रियंका का दौरा चुनाव के लिए बहुत महत्वपूर्ण है और पार्टी स्ट्रेटेजी के तहत संगठन को मजबूत करने में लगी है और उनके अनुसार बत्तीस साल में पहली बार पार्टी संगठन पर काम कर रही है। और उनका कहना है कि सभी दलों में ने, नेता चुनाव के वक्त दौरे बढ़ा देते हैं, इस तरह तो सभी का पॉलिटिकल दूर होता है। झारखंड की राजधानी रांची से एक दिल दहला देने वाली खबर आई है। वहां अवैध संबंधों की वजह से तीन लोगों को अपनी जान से हाथ धोना पड़ा है। एक बच्ची की आंख में चाकू लग गया और रांची के कलारी थाना क्षेत्र के मोहन नगर में आपसी मारपीट में एक सीसीएल कर्मी सहित तीन लोगों की मौत हो गई और वहीं एक बच्ची गंभीर रूप से जख्मी हो गई। जानकारी के मुताबिक मोहन नगर निवासी सीसीएल कर्मी देव प्रसाद मेहर की पत्नी कौशल्या देवी के साथ वहीं एक युवक प्रकाश के संबंध थे और मंगलवार रात प्रकाश देव प्रसाद के घर घुस गया। और आपको बता दें कि देव प्रसाद और प्रकाश के बीच मारपीट हुई, जिसमें घटनास्थल पर ही प्रकाश और कौशल्या की मौत हो गई और घायल देव प्रसाद और उसकी बेटी को ढकरा सीसीएल अस्पताल लाया गया, जहां इलाज के दौरान देव प्रसाद की भी मौत हो गई और बच्ची की आंख में चाकू लगा है, उसे रिम्स भेज दिया गया है। बिहार के अररिया जिले के बरगामा प्रखंड के 20 पंचायतों में बुधवार की सुबह से मतदान कार्य जारी था और वहीं बड़ी संख्या में मतदाता मतदान केंद्र पर पहुंचे कर अपने मताधिकार का प्रयोग किया और हालांकि इस दौरान भारी कुव्यवस्था की तस्वीर सामने आई। चुनाव की तैयारियों को लेकर प्रशासनिक स्तर से चाहे कितने भी दावे किए गए हों, लेकिन जमीनी हकीकत कुछ और ही है। निर्वाचन आयोग और जिला प्रशासन किस तरह चुनाव संपन्न करा देने की कवायद में दिख रही है और जिले के वीरनगर पूरब पंचायत में जहां चार पंचायत समिति सदस्यों सहित कई पंचायत के विभिन्न पदों के उम्मीदवारों को आवंटित चुनाव चिन्ह को ईवीएम मशीन में अंतिम क्षण बदला गया और वहीं रघुनाथपुरा दक्षिण पंचायत के मतदान केंद्र संख्या सतासी में मतदान कर्मी जमीन पर बैठकर किसी तरह मतदान कार्य संपन्न कराने की कोशिश कर रहे थे। और वहीं इधर रघुनाथपुर दक्षिण वार्ड संख्या एक मतदान केंद्र संख्या सतासी भवन पोठिया में मतदान कार्य में लगे कर्मचारियों के लिए टेबल कुर्सी तो दूर दरी तक की व्यवस्था नहीं की गई थी, जिसके बाद किसी तरह मतदान कर्मचारी जमीन पर ही बैठकर मतदान कराने की कोशिश करते रहे। चुनाव से पहले जिला प्रशासन ने पंचायत चुनाव को लेकर मुकम्मल तैयारी किए जाने का दावा किया था, लेकिन दावों और वादों के बीच किस तरह चुनाव संपन्न कराए जाने की इस तस्वीर के सामने आने के बाद पूरी व्यवस्था पर सवालिया निशान लग गया है। इसी के साथ इस बुलेटिन में इतना ही। ऐसे ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए Aaryaa News.